आज की वीडियो में मैं आपको हिमाचल प्रदेश जीके के टॉप 1000 क्वेश्चंस का पार्ट फोर करवाऊंगा। जिन्होंने पार्ट वन टू थ्री नहीं देखे, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप वहां से उन्हें ज़रूर चेक करें। तो शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। तो यहाँ कहा गया है कि मंडी रियासत के बाणसेन का पुत्र कल्याण सेन ने अपनी राजधानी कहाँ बनाई थी? तो उन्होंने अपनी राजधानी बनाई थी भयूली में। आपने राजा और उनके द्वारा बदली गई राजधानी के बारे में याद रखना है, क्योंकि ये क्वेश्चंस भी अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। मुगल बादशाह जहांगीर किसके शासन के दौरान नूरपुर आया था? तो वो आए थे जगत सिंह के शासनकाल के दौरान। और जगत सिंह ने नूरजहां की सुंदरता से प्रभावित होकर धमेरी का नाम नूरपुर रखा था। बिलासपुर रियासत का भाग रही बेजा रियासत वर्तमान में हिमाचल प्रदेश के किस जिले का हिस्सा है? तो वो है सोलन जिले का हिस्सा। शुभंश प्रकाश, जिसका नाम बदन सिंह भी माना जाता है, ने सिरमौर राज्य की स्थापना किस वर्ष की थी? तो उन्होंने ग्यारह सौ पचानवे ईस्वी में सिरमौर की स्थापना की थी। किसे तिब्बत में असुर कहा जाता था? तो जोरावर सिंह को तिब्बत में असुर कहा जाता था। किस वंश का नाम कांगड़ा के इतिहास से संबंध संबंधित है? तो वो है कटोच। महाभारत के युद्ध में कांगड़ा के किस कटोच वंशीय राजा ने कौरवों की तरफ से भाग लिया था? तो वो लिया था सुशर्मा चंद ने। कांगड़ा के एक शासक ने अपनी राजधानी में विशाल दरबार भवन का निर्माण करवाया, जिसमें प्रत्येक और ग्यारह दरवाजे थे। इनमें शासक के प्रवेश के लिए निर्धारित दरवाज़ा था। उस शासक का नाम क्या था? तो उस शासक का नाम था संसार चंद। बिलासपुर रियासत का अंतिम शासक कौन था? तो वो थे आनंद चंद। आपने रियासतों के संस्थापक और उनके अंतिम राजा के बारे में भी पढ़ना है, क्योंकि क्वेश्चंस यहाँ से भी पूछे जाते हैं। कांगड़ा किला और किस किस नाम से जाना जाता है? तो उसे नगरकोट, भीमकोट आदि नामों से जाना जाता है। एक नाम उसका सुशर्मा नगर भी है। हिमाचल प्रदेश के अनार्य राजा शांबर का किस अनार्य राजा के साथ युद्ध हुआ था? तो वो हुआ था दिवोदास के साथ। शौनपुर में किस राज्य की राजधानी होने का ऐतिहासिक साक्ष्य मिलता है? तो वो मिलता है सिरमौर का। कौरवों और पांडवों के गुरु द्रोणाचार्य का संबंध किस स्थान से है? तो वो था कुल्लू से। मुगल शासक औरंगजेब ने बिलासपुर के किस शासक को सेनापति बनाकर उत्तर पश्चिम प्रांत की ओर भेजा था? तो वो भेजा था दीपचंद को। कुल्लू का प्राचीन नाम क्या था? कुल्लू का प्राचीन नाम था कुलुत। किस शासक को सात धाराओं का स्वामी कहा जाता था? तो वो कहा जाता था बिलासपुर के शासक को। किस राज्य के इतिहास में कीर जाति का वर्णन एक खूंखार जंगली और मूर्ति भंजक के रूप में मिलता है? तो वो मिलता है चंबा के इतिहास में। सुकेत राज्य का आधुनिक नाम क्या है? तो वो है सुंदर नगर।
बिलासपुर के किस शासक के काल में सतलुज नदी का पानी 45 दिन तक पहाड़ से नहीं गिरा था? तो वो नहीं गिरा था देवी चंद के शासनकाल के दौरान। सुंदरनगर का एक और नाम है जिसका कि बनेड़ के नाम से जाना जाता है। विशाखादत्त कृत नाट्य मुद्रा राक्षस चीनी यात्री हेनस्वांग एवं कल्हणकृत राजतरंगिणी द्वारा किस राज्य का उल्लेख किया गया है? तो वो किया गया है कुल्लू का। महल मोरिया नामक स्थान पर राजा संसारचंद ने किसके साथ युद्ध हुआ किया था? तो वो किया था गोरखों के साथ। रानी का ताल आज ही महत्व है, रानी का ताल का आज भी महत्व है, ये किस रियासत के भाग रहे? तो वो रहे थे सिरमौर रियासत के। बिलासपुर को HIMACHAL PRADESH में कब मिलाया गया? तो वो मिलाया गया था 1 जुलाई उन्नीस सौ चौवन को और ये पांचवा जिला बना था HIMACHAL PRADESH का। 1790 से पूर्व बेजा रियासत किस रियासत का हिस्सा थी? तो वो थी बिलासपुर का। सुकेत रियासत के शासक मदन सेन के मृत्यु के पश्चात धीरे धीरे इस रियासत के भाग मंडी रियासत में मिलते चले गए। मंडी के शासक बाण सेन ने अपनी राजधानी कहाँ बनाई थी? तो उन्होंने अपनी राजधानी बनाई थी भयूली में। किसी हमीरपुर का, किसे हमीरपुर का संस्थापक कहा जाता है? तो हमीर चंद को हमीरपुर का संस्थापक कहा जाता है। दत्तारपुर राज्य का निर्माण किस रियासत से माना जाता है? तो वो है सिब्बा। मैंने रियासत से संबंधित वीडियोस पहले बना ली है, तो जिसने नहीं देखी मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप उसे वहां से ज़रूर चेक करें। कांगड़ा पर चढ़ाई करने के लिए गोरखों को किस राजा ने बुलाया था? कांगड़ा पर चढ़ाई करने के लिए राजा महान चंद ने बुलाया था, जो कि बिलासपुर के राजा थे, और संसार चंद के लिए बुलाया गया था। यहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक है, तो यहाँ आएगा महान चंद। कांगड़ा किले का निर्माण किसने करवाया था? तो वो किया था सुशर्मा चंद ने। किस शासक ने पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में मंडी शहर की स्थापना की थी? वो की थी, यहाँ पर आंसर होगा अजवर सेन ने। सुकेत रियासत का सबसे शक्तिशाली राजा कौन था? तो वो थे मदन सेन। कल्हणकृत राजतरंगिणी में कांगड़ा के किस शासक का वर्णन मिलता है? तो वो मिलता है सुशर्मा चंद का। किस वर्ष ठियोग, कोठी, मधान तथा गुड़ को क्योंथल रियासत के तहत लाया गया था? तो वो लाया गया था अठारह सौ तेईस ईस्वी में। कांगड़ा का वह शासक कौन है जो अपनी क्रूरता के बावजूद जनता में लोकप्रिय है? तो वो थे घमंड चंद। संसप्तकों ने अभिमन्यु को चक्रव्यूह से आने नहीं दिया था। संसप्तकों का संबंध HIMACHAL PRADESH के किस रियासत से है? तो वो था कुल्लू रियासत से। चंबा नगर के संस्थापक कौन हैं? तो चंबा नगर के संस्थापक हैं साहिल बर्मन। महल मौर्य नामक ऐतिहासिक स्थल पर जहां राजा संसार चंद एवं गोरखा के बीच युद्ध हुआ था, वह कहाँ स्थित है? वो है हमीरपुर में। प्राचीन समय में चंबा रियासत का मुख्यालय कहाँ था? वो था ब्रह्मापुर में। सिखों के साम्राज्य में स्पीति लद्दाख ही अंग बना रहा। अंग्रेजी शासन के समय इसे किस जिले में मिला लिया गया था? तो वो मिला लिया गया था कांगड़ा जिले में। अजवर सेन ने पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में वर्तमान मंडी की नींव रखी।
इससे पूर्व यह स्थान किसके शासन में था? तो ये था सिंघियान के राणा गोकुल के शासन में। किस वंश का नाम सुकेत के इतिहास से संबंधित रहा? तो वो वंश है सेन वंश। कौन अकबर का समकालीन था? तो वो थे धर्मचंद। महाभारत कालीन योद्धा घटोत्कच का जन्म किस स्थान पर हुआ? वो हुआ था कुल्लू जिला के डुंगरी में। ईरान के सम्राट नादिर शाह ने बिलासपुर के किस शासक को बंदी बनाया था? तो उन्होंने देवीचंद को बंदी बनाया था। बघाट रियासत के अंतिम शासक का नाम क्या है? तो उनका नाम है दुर्गा सिंह। पहाड़ी राजघरानों में सबसे लंबा इतिहास किस रियासत का रहा? तो वो रहा कांगड़ा का। HIMACHAL PRADESH में कौन से राजवंश सर्वाधिक प्रसिद्ध रहे? वे रहे कांगड़ा एवं कुल्लू के। HIMACHAL PRADESH की वह रियासत कौन सी है जिसके योद्धाओं ने कौरवों की ओर से महाभारत के युद्ध में भाग लिया था? वो थे कांगड़ा के, और राजा सुशर्मा चंद ने भाग लिया था। प्राचीन समय में किसे प्रतिष्ठानपुर के नाम से जाना जाता था? तो वो है पठानकोट। हरिचंद्र ने गुलेर राज्य की स्थापना किस वर्ष की? तो उन्होंने की थी 1405 ईस्वी में। ये थे आज की वीडियो के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो में कोई आंसर या क्वेश्चन मैंने गलत करवाया है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं ताकि मैं उसे सुधार सकूं।